सर मैं ये समझ गया हूँ कि लालच में आकर सिर्फ वादे के भरोसे में अपना फ्यूचर और मेरे ऊपर जितने लोग भरोसे कर रहे हैं उनका फ्यूचर बर्बाद करने का मेरा कोई अधिकार नहीं है। इसलिए मेरा दायित्व तो बनता है कि अच्छी तरह से सोच समझ के जो बढ़िया Company है उसके साथ मैं ज्वाइनिंग करूं और अपने लोगों को भी उसमें भरोसे के साथ लाऊं। थोड़ा सा टाइम लगे पर उनका फ्यूचर बने।
अगर आपका कोई और सवाल है तो आप पूछ सकते हैं।
सर एक बात बताइए, जब Flabia fresh से ज़्यादा income दूसरी Company दे रही है तो मैं Flabia fresh में काम क्यों करूं? जिस Company में ज़्यादा income है उसमें काम करूंगा।
देखिए, आपका सवाल का जवाब तो मैं ज़रूर दूंगा, पर उससे पहले मैं आपको एक लाख रुपए देना चाहता हूँ।
सर ये आप क्या बोल रहे हैं?
जी हाँ, मैं बिल्कुल ठीक बोल रहा हूँ। मैं आपको एक लाख रुपए देना चाहता हूँ और उस एक लाख रुपए से आप क्या क्या करेंगे ये बताइए।
सर ये आप क्या बोल रहे हैं, आप मुझे एक लाख रुपए देंगे?
जी हाँ, आप मेरे बात का यकीन कीजिए, मैं आपको एक लाख रुपए देना चाहता हूँ।
सर मुझे समझ में नहीं आ रहा है आप क्या बोल रहे हैं।
अरे हाँ, मैं आपको एक लाख रुपए देना चाहता हूँ, आप बताइए उस पैसे से आप क्या क्या करेंगे?
सर सही में अगर आप मुझे एक लाख रुपए देंगे तो मैं उससे एक मोबाइल खरीदूंगा और एक मोटरसाइकिल खरीदूंगा।
ठीक है, आप खरीद लीजिए।
सर ये आप क्या बोल रहे हैं, आप पैसे दिए नहीं, मैं कैसे खरीद लूँ? सर लग रहा है आप तो मजाक कर रहे हैं।
अरे हाँ हाँ, मैंने कहा ना मैं आपको एक लाख रुपए दूंगा, आप मोटरसाइकिल और मोबाइल खरीद लीजिए।
सर ऐसे कैसे खरीद लूँ सर, आपने तो पैसा दिया ही नहीं, आप सिर्फ बोल रहे हैं। आप पैसा देंगे तब ना मैं खरीदूंगा।
देखिए, मेरे बातों पे आपको विश्वास नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि मैंने आपको पैसा दिया नहीं, सिर्फ बोला हूँ, इसलिए आपको विश्वास नहीं हो रहा है। देखिए, जैसे मैंने सिर्फ आपसे बोला कि मैं आपको एक लाख रुपए दूंगा, तो क्या मेरे बोलने से आपको एक लाख रुपए मिले?
आ, नहीं सर, बोलने से कैसे मिलेगा जब तक आप देंगे नहीं।
बिल्कुल सही समझे हैं। इसी तरह से मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि अगर कोई बोल रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा income दे रहा हूँ, तो सिर्फ बोलने से क्या होता है? अब देखना यह है क्या सही में वो उतना income दे पा रहा है और क्या टाइम से पेमेंट दे पा रहा है। सबसे बड़ी बात यह है, क्योंकि अगर कोई भी काम करता है तो काम करने का मेन मकसद क्या है? income. और अगर income आपको समय पे ना मिले तो आप उसमें काम कैसे कर पाएंगे?
जी सर, अब मैं आपके बातों को समझ रहा हूँ, आपने बिल्कुल ठीक कहा।
देखिए, बोलने में तो हम कुछ भी बोल सकते हैं। जैसे हम आपको एक लाख रुपए देंगे बोले, अगर इसके जगह हम तो दस लाख भी बोल सकते थे, क्योंकि बोलने से तो आपको पैसा मिलने वाला है नहीं जब तक मैं दूँ ना। तो बोलने और करने में बहुत डिफरेंस होता है। तो आपको ये देखना है कि जो जिस तरह से बोल रहा है उस तरह से कर पा रहा है कि नहीं।
हाँ सर, मैं अब आपके बातों को धीरे धीरे समझ रहा हूँ।
जी हाँ, और Flabia fresh का तो मेरा पर्सनल सात साल का एक्सपीरियंस है। इस सात साल में किसी भी महीने पेमेंट एक दिन भी लेट नहीं हुआ। Time to time payment Flabia fresh ने सबको दिया है।
जी सर।
अब देखिए, इस बात को इस तरह से समझिए कि मान लीजिए किसी और ने आपको एक काम करने के लिए कहा और उस काम के बदले में आपको पाँच सौ रुपये देंगे, लेकिन उसी काम को, सेम काम मैंने आपको करने को कहा और आपको हज़ार रुपये देने का वादा किया, पर दोनों में डिफरेंस क्या है समझिए कि जिसने पाँच सौ देने का वादा किया वो आप काम ख़त्म करते ही आपको पाँच सौ रुपये दे देंगे, लेकिन मैंने तो आपको हज़ार रुपये यानी उससे ज़्यादा देने का वादा किया, पर आप काम ख़त्म करने के बाद भी अगर आपको ना दूं और आपको घुमाता रहूं एक हफ्ता, दो हफ्ता, एक महीने बाद अगर पैसा दे भी दूं तो क्या उससे आप मेरे पास फिर दोबारा काम करेंगे?
ना सर, मैं आपके पास दोबारा काम नहीं करूंगा, बल्कि दोबारा अगर आप 2000 देने का भी वादा करेंगे तो भी मैं आपके साथ काम नहीं करूंगा, बल्कि जो 500 टाइम टू टाइम दे रहा है मैं उनके साथ ही काम करूंगा, क्योंकि सिर्फ वादा करने से कुछ नहीं होता है जब तक वो मिले ना। और टाइम टू टाइम अगर पेमेंट नहीं मिलेगा तो आप वादा 1000 क्या 5000 का भी कर ले, लेकिन उससे तो मेरा कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं, क्योंकि जब तक वो पैसा मिलेगा नहीं मुझे तो मेरा क्या फ़ायदा होगा।
जी हाँ, इसी तरह से कुछ लोग आपसे वादा ज़रूर करेंगे कि मैं ज़्यादा दे रहा हूँ, मैं इतना दे रहा हूँ, पर क्या वो टाइम टू टाइम दे पाएंगे? और अगर दे पाएंगे तो कितने दिनों तक देंगे, ये देखना भी बहुत ज़रूरी है।
जी सर, ये तो आपने बिल्कुल सही कहा।
देखिए, जिस Company के साथ आप जुड़ रहे हैं उस Company के हर पहलू को आपको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके साथ आपने अपना फ्यूचर प्लान किया है। और अगर आप सही सब कुछ सही तरीके से देख के नहीं जुड़ेंगे तो आपका फ्यूचर तो ख़त्म हो जाएगा और आपके भरोसे में जितने लोग जुड़ रहे हैं उनका फ्यूचर भी खतरे में आ जाएगा। आप बताइए, आपके भरोसे में जितने लोग आपके साथ जुड़े हैं, ज़्यादा के वादा में तो आपने जोड़ दिया, पर पता चला कि कुछ महीनों के बाद वो पेमेंट दे ही नहीं पा रही है, तो उस स्थिति में आपके साथ, आपके भरोसे में जो लोग आपके साथ जुड़े हैं, क्या सेकेंड टाइम वो आपके साथ रहेंगे? क्या आप पे विश्वास करेंगे?
जी सर, बिल्कुल विश्वास नहीं करेंगे।
जी हाँ, इसी तरह से कुछ लोग ज़्यादा देने के वादा करके बहुत लोगों को तो अपने साथ जोड़ रहे हैं, अपने साथ ला रहे हैं, पर वो कितना दिन दे पाएगी, कब तक चल पाएगी, ये देखना भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जिन लोगों को आप जोड़ रहे हैं वो सब अपने फ्यूचर बनाने के लिए जुड़ रहे हैं, आप भी अपना फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए जुड़ जुड़ रहे हैं। आप मान के चलिए कि अगर इस तरह से दो चार पाँच महीने के बाद Company पेमेंट ना दे पाए या सिस्टम को ही चेंज कर दे, तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे?
जी सर, उस स्थिति में तो फ्यूचर खराब हो जाएगा और रिलेशन भी खराब हो जाएगा। जितने लोग मेरे ऊपर भरोसा करके मेरे साथ आए उनसे मेरा रिलेशन भी बिल्कुल खराब हो जाएगा।
देखिए, कोई अगर आपको ये बताता है कि आप Flabia Fresh में पाँच हज़ार का बिजनेस करते हैं तो आपको हज़ार रुपये मिलेगा, पर आप हमारे सिस्टम में पाँच हज़ार का बिजनेस करेंगे तो आपको हज़ार के जगह दो हज़ार मिलेगा। पर वादा तो लोग कितने भी कर सकते हैं, दो हज़ार के जगह कोई चार हज़ार भी बोल सकता है, लेकिन क्या वो दे पाएगा? सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है, और कब तक देगा, ये देखना भी बिल्कुल बहुत ही ज़रूरी है।
जी सर, ये तो आपने बिल्कुल सही कहा। अब मैं आपके बातों को अच्छी तरह से समझ गया हूँ।
क्या समझे हैं?
सर, मैं ये समझ गया हूँ कि लालच में आकर सिर्फ वादे के भरोसे में अपना फ्यूचर और मेरे ऊपर जितने लोग भरोसे कर रहे हैं उनका फ्यूचर बर्बाद करने का मेरा कोई अधिकार नहीं है। इसलिए मेरा दायित्व तो बनता है कि अच्छी तरह से सोच समझ के जो बढ़िया Company है उसके साथ मैं ज्वाइनिंग करूं और अपने लोगों को भी उसमें भरोसे के साथ लाऊं। थोड़ा सा टाइम लगे पर उनका फ्यूचर बने।
जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझे हैं। मुझे खुशी है कि बातों को आप सही तरह से समझ रहे हैं। जी हाँ, और Flabia Fresh का अगर बात करूं तो Flabia Fresh 15 अप्रैल 2014 को जब ओपनिंग हुई थी तब हेल्थ केयर के 24 प्रोडक्ट के साथ काम का शुरुआत की थी और आज के डेट में 500 के करीब करीब प्रोडक्ट Company के पास है। Company का अब अपना मैन्युफैक्चर यूनिट भी है, Company का हेड ऑफिस खुद का है। तो आपका अगर Company का ग्रोथ लेवल देखें तो धीरे धीरे Company का काफ़ी अच्छा ग्रोथ हुआ है और इसमें जो लोग जुड़ के काम कर रहे हैं उनका भी ग्रोथ हो रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, कहीं भी हम लोग काम करते हैं तो मेन मकसद होता है income. तो Flabia Fresh का सात साल का मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, आज तक किसी भी महीने एक दिन भी पेमेंट लेट नहीं किया है, बल्कि टाइम टू टाइम पेमेंट किया है। और देखिए, जिस Company का प्रोडक्ट का क्वालिटी बढ़िया है और जिसका पेमेंट टाइम टू टाइम है वो Company आगे बढ़ेगी और उसके साथ जुड़े हुए लोग भी आगे बढ़ेंगे। और Flabia Fresh का प्रोडक्ट का क्वालिटी इतना बढ़िया है कि एक बार अगर आप किसी को दे दिए और उन्होंने यूज कर लिया तो फिर दोबारा वो आपसे वो प्रोडक्ट जरूर लेगा, इतना बढ़िया क्वालिटी है। इसके साथ ही बहुत सारा प्रोडक्ट है। जी हाँ, और अभी Company ने जो कैश ऑन डिलीवरी का जो सिस्टम लाया है उस पर मैंने एक ज़बरदस्त प्लानिंग बनाया है। अगर उस प्लानिंग के तहत आप काम करेंगे तो आपका बिजनेस हर दिन बढ़ेगा और बहुत तेज़ गति से आपका ग्रोथ होगा, आपके टीम का ग्रोथ होगा।
सर प्लीज़ वो सिस्टम मुझे ज़रूर बताइए ताकि मैं भी अपने बिजनेस को ग्रोथ कर पाऊँ।
क्या आप भी जानना चाहते हैं कि Company का जो सिस्टम है कैश ऑन डिलीवरी, उसके जरिए से आप कैसे हर दिन अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं? अगर जानना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर दबाइए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और उस प्लानिंग के तहत आप देखेंगे आपका बिजनेस बहुत तेज गति से आगे बढ़ेगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने पूरे टीम के साथ, पूरे फ्लावियन के साथ शेयर करें। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।